गैंग बार के चलते एक बार फिर कोडर्मा का गडगी इलाका देहल गया इलाके के कोख्यात अपरादी सुरेश साव गैंग ने अपने बिरोधी लोचन साव को दिन दहाड़े गोली मार दी लोचन साव को सदर अस्पताल में भड़ती करवाये गया है जहां उसकी हालत गम भीर बनी हुई है यहां बता दें कि सुरेश साव और लोचन साव के बीच इलाके में दबड़े को लेकर पुरानी दुस्मनी चल लही है और इसी के चलते ये घटना कारित की गई है हाला कि लोचन साव ने समाच की मुखधारा से जुड़ने की कोशिश की है और उसने अपने घर के पास ही एक दुकान खोल लगी है उधर घटना के बास से ही सुरेश साव फरार है उसे पकड़ने के लिए पुलिस की कई टीमें लगातार दबे दे रही है बहीं इस घटना के बास से इलाके के लोग दहसत में है उन्हें इलाके में एक बार फिर गैंग बार की आसंका सता रही है हैराई न्यूज के लिए कोडर्मा के गड़गी से झाल